किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल D farming में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे भिंडी की फसल में पहले स्प्रे के बारे में। यानी कि जब हमारी फसल लगभग 20 से 25 दिन की स्टेज में होती है या मान लीजिए 20 दिन की स्टेज में होती है तो उस समय हमें पहले स्प्रे की ज़रूरत पड़ जाती है, ताकि हमारी फसल में किसी भी प्रकार से मच्छर, कीट, मक्खी, थ्रिप्स आदि का अटैक ना हो, फसल की ग्रोथ भी हो सके। अगर आप अगेती खेती करते हैं तो फसल की ग्रोथ नहीं हो पाती है, तो आपको इसमें पहला स्प्रे करने की ज़रूरत पड़ती है। तो पहले स्प्रे के रूप में आपको एक कीटनाशक का प्रयोग करना है, साथ ही टॉनिक का प्रयोग भी करना है, जिससे आप कीट पर नियंत्रण कर सकते हैं, पैदावार को बढ़ा सकते हैं, फसल की ग्रोथ भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको भिंडी में पहले स्प्रे को लेकर पूरी जानकारी देने वाला हूँ। कौन सी दवाई आप प्रयोग में ला सकते हैं, क्या फ़ायदा आपको मिलता है, इस वीडियो को लगातार देखते रहिए, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। चैनल पर पहली बार आएँ, सब्सक्राइब करना फ्री होता है। नीचे दिए हुए लाल अक्षरों में अधिक से अधिक संख्या में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, पास में जो घंटी है उसे ज़रूर दबाएँ। किसान भाइयों, जब हमारी फसल लगभग 20 से 25 दिन की स्टेज में होती है तो अगर आप अगेती खेती करते हैं तो इसमें यह समस्या आती है कि हमारी फसल में मच्छर, कीट या इल्ली, सुंडी आदि का प्रकोप देखा जाता है, जो कि हमारी फसल के पत्तों पर नुकसान करती हैं, पत्तों को काटती हैं। इसके लिए आपको उसमें किसी भी बेस्ट कीटनाशक का प्रयोग करना है, जिससे आप इस सभी की रोकथाम कर सकते हैं। तो भिंडी में पहले स्प्रे में आपको पहली चीज़ लेना है एक कीटनाशक, जिसके रूप में आप सिजेंटा कंपनी की अलिका का उपयोग कर सकते हैं। इसमें टेक्निकल पाए जाते हैं दो, जिसमें से पहला है थायोमेक्साम बारह दशमलव छः प्रतिशत प्लस लेमड़ा साइलोथ्रिन नौ दशमलव पाँच प्रतिशत टेक्निकल पाया जाता है। तो इसका प्रयोग आपको करना है। बात करते हैं इसकी मात्रा की, तो आप आपको 10 एम एल एलिका का उपयोग 15 लीटर के स्प्रे पंप में डालकर उपयोग करना है। इसके साथ आपकी फसल में आपको दूसरी चीज़ लेना है fantac plus टॉनिक को। जैसा कि किसान भाइयों, अगर आप अगेती खेती करते हैं या पचेती भी आपने बुआई की है तो शुरुआती स्टेज में भिंडी में समस्या आती है कि हमारी फसल की ग्रोथ नहीं होती है, उसमें फल फूलों का विकास शुरुआती स्टेज में ही रुक जाता है। तो इसके लिए आपको इसमें एक टॉनिक का प्रयोग करना है, जिसके रूप में आप fantac plus टॉनिक का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें मुख्य रूप से अमीनो एसिड और विटामिन्स मौजूद होते हैं, जो फसल की ग्रोथ बढ़ाने के कार्य में काफ़ी मददगार साबित होते हैं। तो आपको इसका उपयोग करना है। बात करते हैं इसकी मात्रा की, तो 25 एम एल आपको fantac plus लेना है 15 लीटर के स्प्रे पंप में और उसको अपनी भिंडी में छिड़काव कर देना है। तो इनका प्रयोग करने से आप अपनी फसल में कीट पर रोकथाम कर सकते हैं। साथ ही fantac plus टॉनिक का आप प्रयोग करोगे तो फसल की ग्रोथ भी बढ़ेगी। अगर आपकी फसल में फंगस का अटैक हो रहा है तो आप किसी भी बेस्ट फंगिसाइड का उपयोग भी कर सकते हैं। कार्बेंडाजिम या मैंकोजेब के मिश्रण यूपीएल साफ का प्रयोग आप कर सकते हैं।
तो इसकी, इस प्रकार से आप अगर पहला स्प्रे भिंडी में समय पर करते हैं तो आप इस फसल की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं, विभिन्न प्रकार के कीटों पर भी रोकथाम कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो में हमने भिंडी में पहले स्प्रे को लेकर चर्चा की थी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो पसंद आने पर लाइक, अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।